वैज्ञानिकों ने उड़ने वाले सरीसृप के जीवाश्म को खोजा है। करोड़ों साल पहले उड़ने वाले विशालकाय सरीसृप का जीवाश्म स्काई द्वीप पर पाया गया है। इस खौफनाक जानवर के आठ फीट लंबे पंख थे और बेहद ही नुकीले दांत थे, जो इसे बेहद खतरनाक बनाते थे। इसको अब तक का सबसे बड़ा जुरासिक टेरोसोर बताया जा रहा है। सत्रह करोड़ साल पहले उड़ने वाले जुरासिक टेरोसोर आसमान पर राज करते थे। इस उड़ने वाले जुरासिक टेरोसोर के जीवाश्म को एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी की छात्र अमेलिया पेनी ने एक सुदूर समुद्र के किनारे पर खोजा है। जीवाश्म की खोज करने वाली टीम के लिए ज्वार एक बड़ी चुनौती था, क्योंकि वह किनारे पर मौजूद हर चीज को बहाकर ले जा सकता था। इस जीवाश्म को खोजने में अमेलिया पेनी और उनकी टीम को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने इसे खोजने में कामयाबी हासिल की। आइए जानते हैं खोजे गए उड़ने वाले इस जुरासिक टेरोसोर के बारे में। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वैज्ञानिकों ने टेरोसोर की इस नई प्रजाति को डियरक सगियाथा नाच यानी पंखों वाले सरीसृप का नाम दिया है। एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ जियो Science के प्रोफेसर स्टीव बुरसेट ने बताया है कि यह जीवाश्म बेहद प्राचीन और संरक्षित हैं। उन्होंने बताया कि एक डरावनी फिल्म की तरह है इनके झुंड को देखना, क्योंकि कोई भी इन्हें देखकर डर सकता है। इनको शिकार करते देखकर किसी की भी रूह कांप जाएगी। प्रोफेसर स्टीव बुरसेट ने बताया है कि जबड़ा बंद होने पर इनके लंबे और नुकीले दांत पिंजड़े की तरह नजर आते हैं। उन्होंने कहा है कि अगर यह खतरनाक जानवर समुद्र किनारे होंगे तो मैं वहां जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता। उन्होंने कहा है कि अब तक जितने सबसे सुंदर, प्राचीन और बेहद संरक्षित टेरोसोर के कंकाल पाए गए हैं, यह उनमें से एक है। उन्होंने इसको बिल्कुल नई प्रजाति बताया है। इससे पता चलता है कि जुरासिक काल के उड़ने वाले सरीसृप पहले लगाए अनुमानों की तुलना में बड़े होते थे। पीएचडी छात्र नतालिया जगिएल्स्का कहना है कि इस खतरनाक जानवर के दो दर्जन यानी चौबीस दांत होते थे। उन्होंने इसे जुरासिक काल का सबसे बड़ा टेरोसोर बताया है। जगिएल्स्का ने कहा है कि हमें जानकारी मिलती है कि क्रिएटिस काल से पहले जब इनकी तुलना पक्षियों से की जाती थी तो टेरोसोर अनुमान से ज्यादा बड़े हो गए थे। नेशनल म्यूजियम ऑफ स्कॉटलैंड में जीवाश्म को रखा गया था। I hope you guys अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so watching video. धन्यवाद।